किंद्रिय खेल मंत्री मंसुख भाई मांडविय शुक्रवार को LNIPE के दिख्षांत समारों में पहुँचे इस दोरान उन्होंने कहा कि आज मुझे ग्वालियर आकर खुशी हो रही है मैं यहां हमारे फिजिकल उनिवर्सिटी के दिख्षांत समारों में आया हूँ इसके आगे उन्होंने कहा कि मोधी जी के नत्रितों में देश बदल रहा है अब देश स्पोर्ट सेक्टर में आगे बढ़ रहा है और नए भारत का निर्मार कर रहा है उन्होंने कहा कि अब भारत 2036 में उलम्पीक होस्ट करने जा रहा है, साथ ही आने वाले दिनों में हम हमारे देश की स्पोर्ट सेक्टर की नई जेनरेशन को तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमी का अधा करेंगे, ग्वालियर से योगेस बिसार्या की रिपोर्ट आज मुझे ग्वालियर में आके खुशी हो रही है, राजमाता सिंद्या जी की एक कर्मो भूमी रही है और यहां अमारे फिजिकल एजुकेशन में काम करने वाले इंस्ट्यूट के दिक्षान समरोह में जब मैं आया हूँ तब देश स्पोर्ट सेक्टर में आगे बढ़ रहा हूँ मोदी जी के नेतरुत्व में देश बढ़ रहा है, आगे बढ़ रहा है और नया भारत का निर्मान हो रहा है जब भारत 2036 में ओलम्पिक होस्ट करने जा रहा है तब आने वाले दस साल में देश को स्पोर्ट सेक्टर में आंतराश्टी कक्षा में एक से दस्वे स्थान में आना है और जब देश आजादी का शतापद्य वर्ष मनाएंगे यानि कि देश की आजादी का सो वर्ष पूर्ण होंगे उस वक्त देश को स्पोर्ट सेक्टर में वेश्वीक स्थर पर एक से पांच क्रम में आना है उसके लिए अच्छे कोच चाहिए अच्छी ट्रेनिंग चाहिए और उसके द्वारा देश में स्पोर्ट सेक्टर में रही टेलेंट को आइडेंटिफाई करके उसको ओपर्चुनिटी देनी चाहिए हमारी संस्थान में ऐसे अच्छे कोच निर्वान करने का कार्य चल रहा है अच्छा फिजिकल एजुकेशन का कोर्स और ट्रेनिंग डिप्लोमा डिग्रीमा पीजी और पीएचडी तक का एजुकेशन चल रहा है वो आने वाले दिनों में हमारे देश की स्पोर्ट सेक्टर की न्यू जनरेशन को तैयार करने में महतोपूर्ण भुमिक आदा करेगा